Hello good morning students, how are you? Hope all of you are doing well. स्वागत है आप सभी का teachers adda के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे, ठीक है। और आज जो हमारी क्लास है वो बिहार के जो आपका शिक्षक भर्ती टू पॉइंट है उसके लिए आपका स्पेशल जीए की मैराथन लगाई गई है। तो एक बार सारे लोग जल्दी से जुड़ जाए और स्टार्ट करते हैं आज की क्लास का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कि कौन सा राज्य म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर या फिर सिक्किम। तो कौन सा राज्य आपका, which state does not share its boundary with Myanmar. तो एक बार सारे लोग जल्दी से जुड़ जाए और क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी पता लग जाए। नमस्ते सर, नमस्ते। तो जल्दी बताएँ। चलिए, तो answer to question number first will be, देखिए Myanmar that is the eastern most side of our India, ठीक है। अगर हम ईस्टर्न मोस्ट की बात करें तो म्यांमार के साथ जो बाउंड्री शेयर करते हैं वो करते हैं कौन, याद रखने की ट्रिक, अरुणा मामी, ठीक है। तो अरुणाचल करता है, नागालैंड करता है, मणिपुर करता है, मिजोरम करता है। बट the thing is यहाँ पे अरुणाचल है, मिजोरम है, ठीक है, मणिपुर है, ठीक है, सिक्किम नहीं करता है। D will be the right answer. Sikkim आपका नेपाल के साथ अपनी बाउंड्रीज को शेयर करता है। तो answer to this question will be D. Next thing is, सूर्य की सतह का तापमान क्या है? 6000 केल्विन, 6200 केल्विन, 5778 केल्विन या 7194 केल्विन। तो सूर्य जो कि हमारे सोलर सिस्टम का, ठीक है, बड़ा स्टार है, ठीक है, उसका आपका सबसे बड़ा स्टार बोल सकते हो हमारे सोलर सिस्टम का, ठीक है, उसका आपका बेसिकली टेम्परेचर क्या है, सरफेस टेम्परेचर। तो बताएँ कि सूर्य की सतह का, ठीक है, सूर्य की अलग अलग लेयर होती है, ठीक है, फोटोस्फीयर, कोरोना, 6000 केल्विन। चलिए very good. Answer to this question will be, सूर्य की सतह का जो तापमान है वो है आपका 5778 केल्विन, ठीक है, तो C will be the right answer. Next thing is, Zojila दर्रा किस पर्वत श्रृंखला में आता है? जस्कर रेंज में, लद्दाख रेंज में, पूर्वी काराकोरम रेंज में या फिर धौलाधार रेंज में, ठीक है। तो आपको अपने एग्जाम के लिए जो ला, ला मतलब पासेज होते हैं, ठीक है, जोजिला, बोमडीला, शिपकीला, ठीक है, तो ये सारे पासेस आपको याद रखने पड़ेंगे। तो बताइए जोजिला दर्रा कौन सी पर्वत श्रृंखला के अंदर में आता है? पूर्वी काराकोरम रेंज। चलिए, तो जोजिला दर्रा किस पर्वत श्रृंखला में आता है? ठीक है, answer to this question will be Zanskar range, A will be the right answer. Zanskar की पर्वत श्रृंखलाओं के बीच में आता है आपका जोजिला दर्रा। नेक्स्ट थिंग इज, हमारे सौर मंडल के किस ग्रह में प्राकृतिक उपग्रहों की संख्या सबसे अधिक है? मंगल ग्रह, शुक्र ग्रह, बृहस्पति या फिर शनि। तो हमारा जो सौर मंडल है, ठीक है, आर सोलर सिस्टम जिसको हम आकाश गंगा मिल्की वे बोलते हैं, उसमें सबसे ज्यादा उपग्रह, ठीक है, नेचुरल कौन से ग्रह के? गुड मॉर्निंग गुरुजी, गुड मॉर्निंग। चलिए, answer to this question will be very good very good very good very good. ठीक है, जुपिटर हो गया था, जुपिटर ने मतलब पहले पहले सैटर्न के हुआ करते थे, फिर जुपिटर हो गया था, फिर बाद में वापस से आपका सैटर्न के सैटेलाइट्स बढ़ गए, बट अभी हाल फिलहाल किताबों में, ठीक है, बृहस्पति दिया हुआ है, तो अभी अपन बृहस्पति लगाएंगे, ठीक है। अदरवाइज करंट में, करंट में और करंट को अपडेट कर लो, सैटर्न के फिर से बढ़ गए, ठीक है। तो पहले शनि के हुआ करते थे, फिर बृहस्पति हुआ, फिर वापस से आपका फिर से शनि हो गया। चलिए, दक्कन का पठार कितने भारतीय राज्यों में फैला हुआ है? पांच, आठ, छह या तीन? ठीक है, तो दक्कन का पठार कितने भारतीय राज्यों में फैला हुआ है? पांच, आठ, छह या तीन। करंट में शनि है, हाँ, अभी हाल फिलहाल में वापस से शनि हो गया, फिर से बढ़ गए उसके सैटेलाइट। चलिए, तो दक्कन का पठार कितने राज्यों में फैला हुआ है? Answer to this question will be eight states. ठीक है, आपका तेलंगाना, केरला, ठीक है, देन आपका कर्नाटका, महाराष्ट्र, ठीक है, आंध्रा, तमिल, ठीक है, और सम पार्ट, कुछ पार्ट किसका, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का, ये सब मिला के आपका बनता है भारत का सबसे बड़ा पठार, that is Deccan का पठार, और भारत का सबसे बड़ा ज्योग्राफिकल रीजन, भारत का सबसे बड़ा भूवर्गीय क्षेत्र, that is Deccan का पठार। तो answer to this question will be B will be the right answer. Next thing is, कौन सा ग्रह अपनी धुरी पर घूमने में सबसे अधिक समय लेता? बुध, मंगल, बृहस्पति, शुक्र। गुजरात में ना है? नहीं, गुजरात में रण ऑफ कच्छ चलता है, दक्कन का पठार नहीं चलता। तो कौन सा ग्रह अपनी धुरी पर घूमने में सबसे अधिक समय लेता है? सर यूपी की एचटेट की दोनों की क्लास कब स्टार्ट होगी प्लीज? ठीक है बेटा, यूपी वगैरह में ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तुम काय पे पूछ रहे हो, एप्लीकेशन पे पूछ रहे हो, तो एचटेट की तो कल से एप्लीकेशन पे चालू हो जाएगी, और अपनी यूपी की, ठीक है, एचटेट की और बी एस टेट की दोनों की सुबह ग्यारह बजे यूट्यूब पे चली रही है। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, अपनी धुरी पे सबसे बड़ा जो रोटेशन है, सबसे अधिक समय जो लेता है, ठीक है, वो लेता है कौन? शुक्र, Venus. D will be the right answer. इसका रोटेशन बहुत बड़ा होता है, ठीक है, बट साइज वगैरह से अगर अपन कंपैरिजन करें तो आपका जो ये साइज है ये आपका किसके बराबर रहता है? अर्थ के बराबर रहता है, इसलिए इसको हम ट्विन सिस्टर, जुड़वा बहन के नाम से भी जानते हैं। तो answer to this question will be D will be the right answer. ठीक है, भारत डैश देशों के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है, सात आठ छह नौ। तो भारत डैश देशों के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है, बताए कितने देशों के साथ करता है? तो वेरी गुड, ठीक है, तो भारत आपका सात देशों के साथ अपनी भूमि सीमा साझा करता है। ये सात देश है आपके, अफगानिस्तान नहीं है, पाकिस्तान, भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल, चाइना और कौन सा है बताओ जल्दी से। छह था, ठीक है चलो, और कौन सा है आपका? अफगानिस्तान, ठीक है। बट याद रखिएगा किताबों में ये सात दिए रहते हैं। अफगानिस्तान से अब हमारी बाउंड्री शेयर नहीं हो पाती, क्यों? क्योंकि वो जो एरिया है वो पाकिस्तान ने आपका क्या कर लिया है, ऑक्यूपाइड कर लिया है, तो पाक ऑक्यूपाइड एरिया में चला गया है। सबसे ज़्यादा बांग्लादेश से, वेरी गुड, ठीक है, सबसे ज़्यादा बाउंड्री शेयर करता है किससे? बांग्लादेश से, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो answer to this question will be according to the books it's seven but in reality it is six, ठीक है। अफगानिस्तान के साथ अब नहीं होती, पहले हुआ करती थी, ठीक है। चलो, पृथ्वी का व्यास कितना है? दस हजार दो सौ छब्बीस किलोमीटर, तेरह हजार नौ सौ नब्बे किलोमीटर, बारह हजार सात सौ बयालीस किलोमीटर, अठारह हजार पांच सौ सत्ताईस किलोमीटर। तो पृथ्वी का व्यास कितना है? What is the diameter of the earth? Four zero nine kilo six kilometre Bangladesh के साथ, बहुत बढ़िया। तो जल्दी बताएं पृथ्वी का व्यास कितना है? तो the diameter of our earth is twelve thousand seven hundred forty two kilometre, that is C will be the right answer, C इसका सही जवाब है। नेक्स्ट थिंग इज, निम्नलिखित में से कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र के अंतर्गत आता है? फतेहपुर, सोनभद्र, महोबा या फिर श्रावस्ती। तो which of the following district belong to the Bundelkhand region of Uttar Pradesh? बताए। ए फतेहपुर, अच्छा जी ठीक है। तो देखो there are two different region, एक है आपका बुंदेलखंड रीजन यूपी में पड़ने वाला, एक है आपका बुंदेलखंड रीजन एमपी में पड़ने वाला, ठीक है। तो दो डिफरेंट रीजन है बुंदेलखंड के, ठीक है, एक यूपी की साइड पड़ता है, एक आपका एमपी की साइड पड़ता है। अब यूपी की तरफ कौन कौन से बुंदेला आते हैं, ठीक है, बुंदेलखंड रीजन आते हैं, झांसी, ठीक है, देन आपका ललितपुर, ललितपुर, महोबा, फिर और कौन सा आता है, जालौन, बांदा, चित्रकूट और आपका हमीरपुर। वहीं अगर हम एमपी की बात करें, ठीक है, तो दतिया, टीकमगढ़, ठीक है, आपका क्या बोलते हैं, छतरपुर, पन्ना, सागर और आपका दमोह, ये सारे रीजन आपके एमपी वाले बुंदेलखंड में आते हैं। तो answer to this question will be C, Mahoba. Mahoba will be the right answer. Good morning sir, good morning. Next thing is, विश्व का सबसे बड़ा और सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? कोलोराडो का पठार, ठीक है, आर्कटिक का पठार, तिब्बत का पठार या फिर देवसाई पठार। तो विश्व का, हमारे वर्ल्ड का लार्जेस्ट और हाईएस्ट, इंडिया का तो जैसे कि डेक्कन है, ठीक है, इंडिया का लार्जेस्ट कौन सा है? डेक्कन। इंडिया का हाईएस्ट कौन सा है? लद्दाख, ठीक है। वर्ल्ड का कौन सा है? तो वेरी गुड, वर्ल्ड का कौन सा है आपका? तिब्बत का पठार। Tibetan plateau is the largest plateau और and the highest plateau in the world. Next thing is, पृथ्वी पर सबसे नरम खनिज कौन सा है? Which one is the softest mineral on the earth? Gypsum, talc, calcite, पुखराज। ठीक है, तो जिप्सम, टैल्क, कैल्साइट या फिर टोपास। तो बताओ, पृथ्वी का, बंगाल का रूर दुर्गापुर, अच्छा चलिए वेरी गुड। तो पृथ्वी का सबसे नरम खनिज कौन सा है? That is B will be the right answer. Talc is the softest mineral present on in this earth. पृथ्वी पर सबसे गहरा बिंदु कौन सा है? Mariana trench, Puerto Rico trench, Java trench या फिर दक्षिण ट्रेंच। तो the deepest point in the earth, ठीक है, हमारे पृथ्वी में एक ऐसी जगह है जहां पे आप बेसिकली माउंट एवरेस्ट भी आराम से घुसेड़ सकते हो, ठीक है, इतनी गहरी जगह है, ठीक है। माउंट एवरेस्ट आपका 8848 मीटर ऊंचा है, वो जगह आपका 10,000 समथिंग मीटर की गहराई की है। तो उस जगह का नाम क्या है? ठीक है, तो very good answer to this question will be Prashant महासागर में उपस्थित एक खाई है जिसको हम बोलते हैं मैरियाना ट्रेंच। अभी तक यहाँ बेसिकली ज़्यादा लोगों ने भी जा भी नहीं पाए, केवल गिन गिनती के गिने चुने चार पांच लोग गए है ना, जिसमें से एक हॉलीवुड का डायरेक्टर भी है, ठीक है, जिन्होंने अवतार पिक्चर बनाई थी। भारत के निम्नलिखित केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन भौगोलिक क्षेत्रों में सबसे छोटा है? चंडीगढ़, पुदुचेरी, दादर और नागर हवेली और दमन और दीव, लक्षद्वीप। बताएं। तो very good answer to this question will be Lakshadweep is the smallest. जबकि अगर हम लार्जेस्ट की बात करें, सबसे बड़े की बात करें, तो लार्जेस्ट में कौन आएगा? जे एंड के, ठीक है। There are total of eight union territories in India. विश्व का सबसे निचला बिंदु, which one is the lowest point in the world, ठीक है, lake Eyre, lake Assal, Death Valley या डेड सी, बताएं। तो विश्व का सबसे निचला बिंदु कौन सा है? ठीक है, मतलब अगर आप उस एरिया का वो देखोगे, कोऑर्डिनेट्स देखोगे, तो वो सबसे ज्यादा अपर सरफेस में, मतलब जो ऊपरी सतह पे जितनी भी सरफेस है उन सभी में सबसे नीचा है। लद्दाख होगा ना बड़ा, लद्दाख ऊंचा है बेटा, बड़ा दक्कन का पठार है भारत में। तो answer to this question will be very good, ठीक है, मृत सागर, ठीक है, जो कि आपका जॉर्डन इजराइल के बीच में, डेथ वैली आपका हॉटेस्ट डेजर्ट है। Answer to this question will be D will be the right answer. Next thing is, निम्नलिखित विकल्पों में से डैश भारत के हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ठीक है, तो इनमें से कौन सी भारत के हिमालय की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? नंदा देवी, नामचा बरवा, माउंट एवरेस्ट या कांचनजंगा। तो निम्नलिखित विकल्पों में से डैश भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी है। देखिए अगर अपन किताबों के हिसाब से जाए तो किताबों के हिसाब से आंसर होना चाहिए आपका क्या, के टू। ठीक है, के टू जिसे हम गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं, ठीक है, वो आपका भारत की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है, but in reality K two is not the part of India, it comes under now Pak occupied Kashmir. ठीक है, काराकोरम रेंजेस जो उसको पाकिस्तान और चाइना शेयर करते हैं। ठीक है, तो अभी हाल फिलहाल में भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है वो आपकी कौन सी है? दैट इज नंबर थर्ड पे आती है कांचनजंगा। माउंट एवरेस्ट भारत में नहीं आता मेरे लाल कंचनराज, माउंट एवरेस्ट तिब्बत नेपाल इस साइड आता है। नेक्स्ट थिंग इज, सबसे बड़ी टेक्टोनिक प्लेट कौन सी है? यूरेशियन प्लेट, इंडो ऑस्ट्रेलियाई प्लेट, प्रशांत प्लेट या फिर अंटार्कटिक प्लेट। सर आवाज बहुत कम आ रही है, बढ़वाते। तो सबसे बड़ी टेक्टोनिक प्लेट कौन सी है? भाई आवाज कम आ रही है स्टूडेंट, वॉइस नहीं है। हाँ करवा रहे करवा रहे। हेलो, अब बताना जरा, अब बताना सही आ रही है कि नहीं। चलिए, वैसे answer to this question will be Pacific plate. Pacific plate आपकी सबसे बड़ी प्लेट है। जल्दी बताओ, आवाज आ रही है अब? अब ठीक है, चलो नेक्स्ट थिंग इज, इलायची की पहाड़ियां किस पर्वत श्रृंखला में स्थित आती है? कार्डमम हिल्स बेसिकली आपका केरल में आती है, ठीक है, और फेमस भी है ये कार्डमम हिल्स, ठीक है, और आपका केरल को लैंड ऑफ स्पाइसेस, मसालों की धरती भी बोलते हैं। तो किधर पड़ेगी आपका? अरावली रेंज में पड़ेगी, पश्चिमी घाट में पड़ेगी, पीर पंजल में पड़ेगी या पूर्वी घाट में पड़ेगी?
आवाज बहुत स्लो है, कहां से स्लो है, अब तो बढ़वा दी। चलिए, तो answer to this question will be पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट आपका एरिया है जो कि कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु के रीजन को कवर करता है, और यही पश्चिमी घाट आपके भारत का, ठीक है, यूनेस्को द्वारा प्रमाणित बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है। क्यों ज्यादा फेमस है ये? क्योंकि यहां पे आपका उभयचरों की संख्या सबसे ज्यादा मिलती है, एम्फीबियंस की नंबर सबसे ज्यादा मिलती है। चलिए नेक्स्ट थिंग इज, विश्व का सबसे ऊंचा निर्बाध जलप्रपात एंजल जलप्रपात किस देश में स्थित है? ब्राजील, वेनेजुएला, जिम्बाब्वे या फिर कीनिया? तो वर्ल्ड्स हाईएस्ट जलप्रपात कहां है? एंजल जलप्रपात, एंजल वाटरफॉल। चार बायोडाइवर्सिटी है इंडिया में, जी बिल्कुल ठीक है। पूर्वी हिमालय, पश्चिमी घाट, सूडालैंड और आपका इंडो बर्मा क्षेत्र। पूरे वर्ल्ड में कितने? छत्तीस है। भारत उन्नीस मेगा बायोडाइवर्स देश में से एक है जिसकी अलग अलग चीज में अलग अलग रैंकिंग है। चलिए वेरी गुड, कहाँ है आपका? वेनेजुएला में एंजल वाटरफॉल, ठीक है। तो B will be the right answer. Next thing is Siachen glacier स्थित है काराकोरम रेंज में, पीर पंजल रेंज में, कुमाऊं गढ़वाल रेंज में या मध्य नेपाल क्षेत्र में। तो सियाचिन में हमारे जवान लड़ रहे, ठीक है, काफी ठंडा ग्लेशियर भी बोला जाता है। तो बताइए आपका जो सियाचिन ग्लेशियर है वो कहां स्थित है? कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा बेटा।
चलिए, तो answer to this question will be Karakoram range, ठीक है, A will be the right answer, ठीक है। काराकोरम रेंज आपका पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर की तरफ आता है, ठीक है, तो वहां पे बाउंड्रीज खींची गई है जहां पे हमारे सियाचिन में जवान लड़ रहे। तो answer to this question will be A will be the right answer. किस शहर को विश्व का सबसे अधिक हवा वाला शहर भी बोला जाता है? वेलिंगटन, रियो गैलेगोस, ठीक है, टोक्यो या फिर डॉज सिटी यूएसए। शिवा चौहान सियाचिन पर तैनात फर्स्ट वुमन, शाबाश। वॉइस बहुत स्लो है सर, अब आ रही है? Hello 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 hello, अब आ रही है? बताओ जरा, अब आ रही है कि नहीं? चलो, तो answer to this question will be, देखिए किस शहर को विश्व का सबसे अधिक हवा वाला शहर माना गया? देखो आपको एक चीज बताई थी मैंने पहले कभी, लैंड ऑफ विंड मिल्स, पवन चक्कियों का देश, ठीक है, कौन सा है? फोन पे ठीक है, तो पवन चक्कियों का देश कौन सा है जल्दी बताओ। लैंड ऑफ विंड मिल्स कौन सा है? ठीक है, answer to this question will be Wellington, A will be the right answer. अगर तुम पवन चक्कियों का देश बता दोगे तो सही हो जाएगा। वॉल्यूम इज स्टिल लो, अब तो मुंह में भी घुसेड़ लिया माइक, अब क्या करें?
चलो, तो answer to this question will be Wellington, A will be the right answer. निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है? देखिए दर्रे आपको याद रखने को, उस दर्रे पे आपको एक ना एक सवाल जीए में मिल ही जाएगा, है ना, और जीए में नहीं मिलेगा तो ज्योग्राफी में तो आ ही जाता है। तो कौन सा आपका दर्रा अरुणाचल प्रदेश को तिब्बत से जोड़ता है? जोजिला, देवसा, बोमडीला या फिर शिपकीला? जोजिला, अरे हाय, जोजिला अरुणाचल की साइड है कि लद्दाख की साइड है, यही नहीं पता तुम्हें। चलो, तो answer to this question will be Bomdila, ठीक है। बोमडीला पास आपका अरुणाचल को तिब्बत से जोड़ता है, C will be the right answer. Baikal झील से बहने वाली एकमात्र नदी कौन सी है? ठीक है, सेलेंगा नदी, बरगुजिन नदी। बैकाल झील अपने आप में पूरे वर्ल्ड की सबसे ज्यादा गहरी झील है, ठीक है, रशिया की साइड पड़ती है। तो सेलेंगा नदी, बरगुजिन नदी, अंगारा नदी या तुर्का नदी? मैं हिंदी लैंग्वेज का पढ़ रही हूँ, प्लीज रिप्लाई। मतलब तो answer to this question will be very good, Angara नदी, C will be the right answer. Next thing is, विश्व का सबसे बड़ा झील मैनिटोलिन द्वीप स्थित है ग्रीनलैंड में, ठीक है, कनाडा में, आयरलैंड में या सॉरी आइसलैंड में या फिर चीन में, चीनों नहीं, ठीक है। तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लेक आइलैंड, ठीक है, मैनिटोलिन आइलैंड, ठीक है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लेक आइलैंड को हम क्या बोलते हैं? मैनिटोलिन आइलैंड कहाँ स्थित है? सेलेंगा रिवर। तो world's largest river island, oh sorry river island कह रहा हूं, लेक आइलैंड कहाँ स्थित है? ठीक है, तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लेक आइलैंड कहाँ है आपका? कनाडा में। और अगर यही क्वेश्चन होता world's largest रिवर आइलैंड कहाँ है, तब आपका आंसर क्या होता? यहां तो आपका क्या है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट लेक आइलैंड। अगर यही क्वेश्चन ये कर दिया जाए कि वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिवर आइलैंड कहाँ है, तो आपका आंसर क्या हो जाता? तो वेरी गुड, ठीक है। तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट, ठीक है, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट रिवर आइलैंड आपका कहाँ है? ठीक है, माजुली आइलैंड बोलते हैं इसे, और ये आपका कहाँ है? असम में। बहुत सुंदर जगह। हिंदी ऑनर्स हूं तो ये जो कॉमन सब्जेक्ट 40 मार्क का आएगा उसमें पढ़ सकते हैं? जी बिल्कुल पढ़ सकते हैं डोली जी। चलो नेक्स्ट थिंग इज, भूकंप के दौरान उत्पन्न तरंगों को किसके रूप में जाना जाता है? साइनुसॉइडल तरंग, शॉक वेव्स, भूकंपीय लहर या घटक तरंगे। तो sinusoidal waves, shock waves, seismic waves या कॉन्स्टिट्यूएंट वेव्स। तो भूकंप के द्वारा उत्पन्न तरंगों को कहां किस नाम से जाना जाता है? तो भूकंप के द्वारा उत्पन्न तरंगों को हम किस नाम से जानते हैं? याद रखिएगा सीस्मिक वेव्स, ठीक है, जो कि पी और एस टाइप की, प्राइमरी और सेकेंडरी टाइप की होती है। नेक्स्ट थिंग इज, विश्व का सबसे बड़ा खाड़ी क्षेत्र कौन सा है? कैलिफोर्निया की खाड़ी, फारस की खाड़ी, सिलिकॉन खाड़ी या फिर आपकी गल्फ ऑफ मैक्सिको, मैक्सिको की खाड़ी। तो साइंस का भी क्वेश्चन है, देखना पड़ेगा, ऐसे मेरे को याद नहीं है बना, शायद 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 नहीं है। साइंस की तो कल से अलग से क्लास मिलेगी ना, छह बजे शाम को। चलिए, तो answer to this question will be, ठीक है, मैक्सिको की खाड़ी आपकी सबसे बड़ी क्षेत्र है, D will be the right answer. निम्नलिखित में से किस देश की सीमा काले सागर से नहीं लगती? देखिए ब्लैक सी के साथ Total six countries boundary share करती है, छह देश बाउंड्री शेयर करते हैं, एक इनमें से नहीं करता, एक इनमें से नहीं करता वो बता दीजिए, बाकी के तीन मैं बता दूंगा। सर मैथ की कब होती है? क्या बेटा मैथ की तो एप्लीकेशन पे क्लास होती है ना। चलिए, तो answer to this question will be, मैंने क्या बोला, ब्लैक सी के साथ टोटल छह कंट्रीज आपका क्या करती है, बाउंड्री शेयर करती है, ठीक है। एक इनमें से नहीं करता, कौन सा नहीं करता, बेलारूस नहीं करता, बाकी Georgia, Bulgaria, Turkey, Russia, Ukraine और रोमानिया, ये आपके टोटल छह कंट्रीज क्या करती है, बाउंड्री शेयर करती है, किसके साथ, ब्लैक सी के साथ। तो answer to this question will be Belarus, ठीक है। बेला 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 चमेली का सेज सजाया, हेमा गुरुजी रैम रैम, जय हिंद जय भारत, ठीक है। तो चब गोरी का यार बलम तर से रंग बर से। स्लेट निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? आग्नेय चट्टान, रूपांतरित चट्टान, अवसादी चट्टान या अंतर्भेदीय आग्नेय चट्टान। तो स्लेट इनमें से किसका एग्जाम्पल है? सर हाँ जी मैडम, सर सर आ रही हो। तो स्लेट एक टाइप की क्या है? तो slate is an example of, very good, ठीक है, मेटामॉर्फिक रॉक है slate, B will be the right answer. अलग अलग टाइप के आपके पत्थर होते हैं जो आपको याद रखने, इनमें से भी क्वेश्चन बनता है। कौन सी नदी विश्व की सबसे अधिक देशों से होके गुजरती है? ठीक है, देखिए नदियों पे आपके ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं, सबसे लंबी कौन सी है, ठीक है, सबसे आपकी बड़ी कौन सी है, सबसे बड़ी आपकी अमेजन है, सबकी से लंबी आपकी नील है। सबसे ज्यादा देशों से होके गुजरने वाली कौन सी नदी? That is Rhine, Volga, Danube या फिर नील। सर जूलॉजी का पीजीटी क्लास लेना है, सोनी सहानी कैसे ले? सोनी साहनी ऐप पे जाइए, ठीक है। कौन से एग्जाम की तैयारी कर रहे हो पहले ये बता दो।
और जूलॉजी नहीं होता, पहली चीज ये समझ लो, आप जूलॉजी का पेपर देने नहीं जाते, आप बायोलॉजी का पेपर देने जाते हो। तो अपने दिमाग से ये चीज़ हटा दिया करो कि जूलॉजी का एग्जाम क्लास मिलेगा तो जूलॉजी ही पढ़ाई जाएगी, पूरा पढ़ना पड़ेगा, भूतनी भी पढ़नी पड़ेगी तुम्हें। चलिए, तो answer to this question will be Danube, C will be the right answer. एक मिनट जरा इन्हें बता दें, फिर ये परेशान होंगी। अड्डा 24/7 पे जाओ, यहाँ पे क्लिक करो फर्स्ट साइट पे, ऑल कोर्सेज पे जाओ, ठीक है, टीचिंग सेलेक्ट करो। अब तुम्हें क्या चाहिए, टीजीटी पीजीटी चाहिए, बिहार वाला चाहिए, कौन सा चाहिए, जो भी चाहिए वो देख लेना इसमें से। जैसे कि सपोज करो तुम्हें बिहार का चाहिए इलेवन ट्वेल्थ का, शिक्षक भर्ती इलेवन ट्वेल्थ, इस पर क्लिक करो, ठीक है, इस पर क्लिक करो, बाय नाउ पर क्लिक करो, वाई सेवन नाइन फोर पे क्लिक करो, ओ sorry Y seven nine four coupon code apply करो, अप्लाई कर दोगे और डिस्काउंट मिल जाएगा तुम्हें, पड़ जाएगा दो हज़ार दो सौ निन्यानवे का पॉइंट सतहत्तर पैसे। चलो नेक्स्ट थिंग इज, विश्व में सबसे लंबी तटीय रेखा किस देश की है? USA, Bharat, Canada, Chile. Chile Chile Chile. Batch पर कोई ऑफर है बेटा? किसी भी जो बिहार वाले की तैयारी अगर कर रहे हो तो अभी डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है, ठीक है, और किसी भी टीचर का कोड यूज करोगे तो 77% फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। सर आप बताओ ना, टीजीटी के लिए है क्या ये? बेटा सभी के लिए है, बिहार का पेपर दे रहे हो ना तो जनरल पेपर सब में आएगा। जीके जीएस आप ही पढ़ाएंगे कल से? नहीं बेटा, जीके जीएस की फैकल्टी अलग है, मैं आपकी प्रैक्टिस करा दूंगा यूट्यूब, बाकी हर फैकल्टी अलग है। वो इसलिए करा दूंगा क्योंकि एनवायरनमेंट सेक्शन में ईवीएस में ईवीएस पढ़ाता हूँ, ठीक है, एनवायरनमेंट सेक्शन में आपके बहुत सारे क्वेश्चन ज्योग्राफी से भी देखे जाते हैं। एनवायरनमेंट कोई फिक्स नहीं होता, उसमें कहो तो ज्योग्राफी के पटक दे, कहो तो साइंस के पटक दे, कहो तो ईवी कोर ईवीएस ही रखे, तो वो फिक्स नहीं होता। तो answer to this question will be C will be the right answer, Kannada Kannada Kannada. चलो नेक्स्ट थिंग इज, एकमात्र ऐसा देश कौन सा है जिससे भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों गुजरती है? ओके, चीन, यूएसए, मैक्सिको, ब्राजील।
फिजिक्स ऑनर से हूँ, एस्टेट मैथ से पास हूँ, अस्सी नंबर का हूँ, सब्जेक्ट होगा फिजिक्स में, मतलब समझ में नहीं आया मेरे को। आप बीपीएससी में क्या पढ़ाओगे? मैं बीपीएससी में ईवीएस पढ़ाऊंगा, ठीक है, वाईटी पे मैं, ठीक है, बायो की प्रैक्टिस करवाऊंगा शाम छः बजे, ठीक है, अड्डा वाले चैनल पे। वाईटी पे मैं बायो की प्रैक्टिस करवा दूंगा टीजीटी पीजीटी की, टीजीटी पीजीटी वाले चैनल पे कल से। और सुबह ग्यारह बजे चलती है तुम्हारी एच टेट शिक्षक भर्ती और यूपी टेट की क्लास एनवायरनमेंट की वाईटी पे। कोर्स में मैं ईवीएस पढ़ाऊंगा बस। ब्राजील लग रहा है, लग का रहा है, वही है, अफ्रीका से सब गुजरता है, ब्राजील अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में आता है। D will be the right answer. विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक स्मारक अंगोर वाट कहाँ स्थित है? थाईलैंड, वियतनाम, कंबोडिया या फिर लाओस? सर आवाज स्लो आ रहा है बेटा, मैंने तो अपनी साइड से सारी बढ़ा दी है, पता नहीं या तो माइक में दिक्कत है या वीडियो में दिक्कत है। तो विश्व का सबसे बड़ा धार्मिक स्थल अंगोर वाट कहाँ है? तो very good answer to this question will be Cambodia, ठीक है। और बोरोबुदुर स्तूप कहाँ है? बोरोबुदुर स्तूप स्तूप कहाँ है? सर बिहार टीचर के टीजीटी एसएसटी के लिए पाँच सौ रुपये होना चाहिए। बेटा we do not design the course ना, it is the management who decide the course, what should be the fees, what should be the hours spent by the teacher in the course, ये सब मैनेजमेंट डिसाइड करके देता। चलो बताते रहना। शायद हमारा एक क्वेश्चन मिस हो गया, मिस हो गया कि डिलीट हो गया, उनतीस के बाद तीस कहाँ चला गया पता नहीं। चट्टानी प्रायद्वीपीय केप ऑफ गुड होप स्थित है। The rocky peninsula Cape of Good Hope is located in England, Peru, पुर्तगाल या दक्षिण अमेरिका।
Good afternoon, good afternoon ma'am. तो केप ऑफ गुड होप कहाँ स्थित है? द चट्टानी प्रायद्वीपीय है, ये आपका पोर्चुगल, पुर्तगाल के अंदर स्थित है। C will be the right answer. क्षेत्रफल के हिसाब से यूएसए का सबसे बड़ा राज्य कौन सा? अलास्का, टेक्सास, एरिजोना, एरी दो दो, नवादा, नवादा, ठीक है। तो क्षेत्रफल के हिसाब से यूएसए का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? क्षेत्रफल के हिसाब से सब्जेक्ट स्पेशल बैच भी आएगा बीपीएससी में क्या सर? मैंने बोला ना बेटा, this is not decided by any faculty present in this platform, it is entirely decided by the management, ठीक है। तो मैनेजमेंट अगर बोल देता है कि भाई सब्जेक्ट स्पेशल निकाल दो तो फैकल्टी निकाल देगा। थर्टी थ्री का डी होगा ना? नहीं। चलिए, तो answer to this question will be क्षेत्रफल के हिसाब से यूएसए का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? दैट इज अलास्का, ठीक है। A will be the right answer. Panama नहर जोड़ती है, ठीक है, पनामा कैनाल कनेक्ट्स कैरिबियन सागर और अटलांटिक महासागर को, लाल सागर और भूमध्य सागर को, अटलांटिक महासागर और प्रशांत महासागर को, बाल्टिक सागर और आप पूछ कर बताओ सर, अब आज तो कोई है नहीं, आज तो संडे है, सब छुट्टी पे, आज इकलौता मैं ही आया हूँ क्लास लेने तुम्हारी, ठीक है। तो बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर को, तो पनामा कैनाल किसको किससे जोड़ती है? चलो, तो answer to this question will be Panama canal जोड़ती है किसको? अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से। C will be the right answer. पृथ्वी पर सबसे उथला महासागर कौन सा है? देखिए महासागरों से कुछ आपके क्वेश्चंस बनते हैं, ठीक है, कि सर्कुलर शेप का कौन सा है, ट्रायंगुलर शेप का कौन सा है, एस शेप का कौन सा है, तो ये भी याद रख लीजिएगा, ये भी पढ़ लीजिएगा। बाकी अभी आपको बताना है कि सबसे उथला महासागर कौन सा है। There are total of five oceans in the world, ठीक है। तो भारतीय या फिर हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, आर्कटिक या फिर अटलांटिक।
एक भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है, कैसे क्या होगा? कुछ नहीं करना तुम्हें, ठीक है, चुपचाप से जो फैकल्टी पढ़ा है वो पढ़ लेना, जो भी जी के जी एस वाले सर पढ़ाएँगे वो पढ़ लेना। कोई जी के जी एस का बुक बता दो, बहुत सारी आती है मार्केट में, ल्यूसेंट ले लो। तो शैलोएस्ट कौन सा? Very good, Arctic will be the right answer, C will be the right answer. कौन सा पर्वत फ्रांस को इटली से स्विट्जरलैंड से, सॉरी, कौन सा पर्वत फ्रांस को इटली और स्विट्जरलैंड से अलग करता है? यूराल, उरल नहीं है, यूराल है। यूराल माउंटेन, आल्प्स, बल्कान या फिर पायरेनीज, ठीक है। तो विच माउंटेन सेपरेट, ठीक है, France from Italy and Switzerland, Urals, Alps, Balkans या फिर पायरीन्स, ठीक है। तो कौन सा फ्रांस को इटली से अलग करता है? Very good, very good, very good. Answer to this question will be Alps, B will be the right answer. Next thing is Alps का उच्चतम बिंदु कौन सा है? ठीक है, डोम, मोंट रोजा, ठीक है, विशॉर्न या फिर आपका मोंट ब्लैंक, ब्लैंको नहीं है, ब्लैंक है, ठीक है। तो which one is the highest point of Alps? ठीक है, डोम, मोंटे रोजा, वीजरॉन, ठीक है, या फिर मोंट ब्लैंक। कौन पढ़ाएगा सर? जीके जीएस शायद जीवेश सर पढ़ाते, प्रैक्टिस मैं करवा दूँगा यूट्यूब पे। चलो, the answer to this question will be Mont Blanc is the highest point of Alps, D will be the right answer. Gibraltar जल जलड मरुमध्य किन दो जल निकायों को जोड़ता है? बाल्टिक सागर भूमध्य सागर को, आर्कटिक महासागर हिंद महासागर को, भूमध्य सागर अटलांटिक महासागर को, अराल सागर या और कैस्पियन सागर को। The Strait of Gibraltar connects which two water bodies? तो जिब्राल्टर जलड मरुमध्य किसको किससे जोड़ता है?
साइंस भी तो आएगा ना, वो कौन पढ़ाएगा? साइंस वाले तो साइंस वाली मैडम पढ़ाएंगे ना। मैंने क्या बोला, यू वाई टी पे प्रैक्टिस करवा दूंगा, that you don't have to worry about, ठीक है। बाकी जो आपका साइंस वाले टीचर है वो आपको साइंस पढ़ाएंगे, मैं आपको ईवीएस पढ़ाऊंगा, मुझे ईवीएस दिया गया। जितेंद्र सर कौन से बैच में पढ़ाएंगे प्लीज सर? जितेंद्र सर नहीं बेटा, जीवेश सर, जीवेश सभी बैचों में पढ़ाएंगे जीए में। चलो, तो answer to this question will be भूमध्य सागर और आपका अटलांटिक सागर, C will be the right answer, ठीक है। पूरी तरह से एक देश के भीतर सबसे बड़ी झील कौन सी है? ठीक है, मतलब एक देश के ही अंदर है, एक कंट्री के अंदर में, और सबसे बड़ी झील है। ऐसे आपको पता है सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। बट वो और भी बाउंड्रीज को शेयर करती है और अलग-अलग कंट्रीज के साथ बाउंड्री को शेयर करती है। ये यहाँ पूछ रहा है कि इनलैंड में, मतलब जमीन के ऊपर में, ठीक है, कौन सी वो आपकी ऐसी लेक है जो कि आपका पूरी तरह से एक देश के अंदर है और सबसे बड़ी झील है। चलिए, तो सबसे बड़ी झील पूरी तरीके से एक कंट्री के भीतर में, ठीक है, जो कि आपकी एक कंट्री के भीतर में है, वो है मिशिगन। बैकाल नहीं बेटा, बैकाल तो रूस में फैली हुई है, रूस में फैली हुई है, वो यूक्रेन की तरफ भी जाती है। D will be the right answer. Baikal तो सबसे गहरी झील है, बड़ी में भी नहीं आती, गहरी में आती। विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? लो क्वेश्चन ही आ गया। Which one is the deepest lake in the world? EVS बेटा जनरल अवेयरनेस में कब से मैथ आने लगा है? जीए में तुमसे मैथ आएगा? जीए में आज तक मैंने तो नहीं सुना कहीं मैथ आता हो, ठीक है। अब तुम्हारे बिहार में अलग से अगर मैथ पूछ ले तो पूछ ले, वरना मैथ के लिए अलग से एक लिखा जाता है जनरल एबिलिटी। चलो, तो answer to this question will be Baikal, C will be the right answer. Next thing is, जहां माउंट सेंट हेलेंस एक ज्वालामुखी पर्वत स्थित है, where is the Mount Saint Helens volcanic mountain is located? Betal नहीं, बैकाल।
चालीस नंबर में सुनाएगा आप। पेपर में तो वो लिखा हुआ था, क्या बोलते हैं, जनरल अवेयरनेस, जनरल एबिलिटी तो नहीं लिखा था। अवेयरनेस और एबिलिटी में अलग है। एबिलिटी में गोड़ जो गोड़ कह रहा हूँ, जोड़ गोड़, जोड़ गुना भाग, ये सब होता है। बिहार टीजीटी नाइन टेंथ का सिलेबस कहाँ मिलेगा? साइट पे, साइट पे पता नहीं कैसे दे रहा है। जीए का मतलब तो भाई साइंस हो सकता है, एनवायरनमेंट हो सकता है, आईटी हो सकता है, ठीक है, आपका हिस्ट्री पॉलिटी एसएसटी ये हो सकता है। जीए में मैं पहली बार मैथ सुन रहा हूँ, सनी सर बताए तो फिर आए आ सकता है भाई, बिहार वाले कुछ भी कर सकते। जीए में जनरल एबिलिटी घुसेड़ दी जनरल अवेयरनेस में। चलो, तो जहाँ माउंट सेंट हेलेंस एक ज्वालामुखी पर्वत स्थित है वो कौन सा है? That is USA. C will be the right answer. Next thing, Asia की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगसी, ह्वांगहो, गंगा या फिर ब्रह्मपुत्र? एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? चलिए, तो एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? दैट इज ह्वांगहो, जो कि आपका चाइना में, ठीक है, जिसको हम विश्व की सबसे ज्यादा, ठीक है, धोखेबाज नदी भी बोलते हैं because of the high flood in this region. Next thing is, पृथ्वी के रासायनिक संगठन में कौन सा घटक सर्वाधिक प्रतिशत में पाया जाता है? लोहा, सिलिकॉन, मैग्नीशियम या निकल? तो which component is found in highest percentage in the chemical composition of the earth? Sir A होगा। नहीं बेटा, ह्वांगहो है। हिडन बाबा, एक मिनट एक मिनट, अच्छा सबसे बड़ी पूछी, सॉरी सॉरी सॉरी, मेरे को लगा सबसे ट्रेचरस पूछी। ऐसा एक और क्वेश्चन कराया हुआ है ना, the most treacherous river, erase all the thing. हाँ, सबसे बड़ी तो यांगसी है एशिया की, सबसे ट्रेचरस कौन सी है? ह्वांगहो, ठीक है, सबसे ज्यादा धोखेबाज। तो A will be the right answer. Next thing is, पृथ्वी के रासायनिक संगठन में कौन सा घटक सर्वाधिक प्रतिशत में पाया जाता है?
चलो तो यहां देखो क्या लिखा हुआ, पृथ्वी। पृथ्वी मतलब सारी लेयर्स को अब हम कंसीडर कर रहे हैं पूरी पृथ्वी के। पूरी पृथ्वी में सबसे ज्यादा कौन सी चीज देखने को मिलती है? लोहा। मेंटल का जो मोस्टली पार्ट है वो किससे बना है? लोहे से। तो A will be the right answer. Next thing is McMahon रेखा किन दो देशों को अलग करती है? भारत पाकिस्तान, भारत चीन, दक्षिण कोरिया, उत्तर कोरिया, इराक और ईरान। ठीक है, तो आपकी जो बेसिकली मैकमोहन लाइन है वो किसको आपकी अलग करती है? क्या जो सब्जेक्ट ऑनर सब्सिडरी में ही है वही सब्जेक्ट बीपीएससी टीजीटी में बनाना है? हाँ जी, चलिए तो answer to this question will be Bharat और चीन के बीच में जो खींची गई है वो है मैकमोहन लाइन। सक्रिय ज्वालामुखी के बिना एकमात्र महाद्वीप कौन सा है? मतलब ऐसा कौन सा महाद्वीप है जहां पे कोई भी एक्टिव वोल्केनो नहीं देखने को मिलता, डोरमेंट देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया या फिर साउथ अमेरिका। अर्थ के मेटल वाला क्वेश्चन हमेशा गलत होता है, ये पढ़ा करो ना। अर्थ पूछा है कि अर्थ क्रस्ट पूछा है? ठीक है, क्रस्ट पूछेगा तब आपकी अलग आएगी, ठीक है, अर्थ पूछेगा तो आपकी अलग आएगी। चलिए तो very good answer to this question will be Australia, C will be the right answer. Africa का सबसे ऊंचा पर्वत माउंट किलिमंजारो किस देश में पाया जाता है? कीनिया, मिस्र, तंजानिया या फिर युगांडा। एशिया में तो जागृत है, हाँ एशिया में तो जागृत है। तो माउंट किलिमंजारो कहाँ पाया जाता है? ठीक है, तो माउंट किलिमंजारो कहाँ पाया जाएगा आपका? ठीक है, अफ्रीका के तंजानिया में। ठीक है, C will be the right answer. दक्षिण अमेरिका की सबसे बड़ी झील टिटिकाका झील किसके बीच में स्थित है? पेरू और बोलिविया, चिली और अर्जेंटीना, ब्राजील और पेरू, कोलंबिया और चिली। तो टिटिकाका झील सर, एक तो ये रुक जाओ जरा थोड़ा सा, ये हमारा ये खराब है, वनर्श वनर्श वनर्च क्या होता है? मेरे को खुद नहीं पता वनर्च क्या होता है। चलिए, तो दक्षिण अफ्रीका की सबसे बड़ी झील टिटिकाका झील किसके बीच में स्थित है? ठीक है, तो टिटिकाका झील आपकी कहाँ है? कुछ भी, कुछ भी, पेरू, पेरू, पेरू तो यहाँ पे भी, पेरू यहाँ पे भी, आप बताओ कौन सा वाला पेरू? चलिए, तो कहाँ है? पेरू और बोलिविया के बीच में। A will be the right answer. Next thing is, कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? ये बहुत फेमस क्वेश्चन है कि कौन सी कर्क रेखा को दो बार पार करती है, कौन सी भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है, कौन सी आपकी मकर रेखा को दो बार पार करती है। तो भूमध्य रेखा को पार दो बार पार करने वाली माही नदी, भूमध्य, ओ सॉरी भूमध्य कह रहा हूँ, कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली माही नदी। भूमध्य को कौन सी है वो आपको बताना है इसमें से। मकर रेखा को दो बार पार करने वाली लिम्पोपो, लिम्पोपो, ठीक है। तो answer to this question will be which river crosses the equator twice. ठीक है, very good. Answer to this question will be Congo, या फिर इसी को आप क्या बोलते हो, जायरे नदी। It is also known as Zaire river. Next thing is, Hind महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? मॉरिशस, सेशेल्स, जाजीबा, जांजीबार या मेडागास्कर? तो इंडियन ओशन का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? इंडियन ओशन का सबसे बड़ा आइलैंड कौन सा है? That is Mauritius, Seychelles, Zanzibar. Sir मैंने पीजीटी होम साइंस का बैच परचेज किया था, अब तक होम साइंस की ना जीएस की क्लास हुई, रिकॉर्डेड भी कहीं शो नहीं हो रही, कॉल करती हूँ तो रिसीव नहीं होता। श्वेता कुमारी कल से स्टार्ट है, कल से स्टार्ट है जो भी आपकी है होम साइंस वगैरह एक्स वाई जेड। चलो, तो answer to this question will be Madagascar, D will be the right answer. ठीक है, नेक्स्ट थिंग इज, अफ्रीकी महाद्वीप यूरोपीय महाद्वीप से किस समुद्र द्वारा अलग किया गया? भूमध्य सागर, लाल सागर, अराल सागर या फिर कैटलन सागर? तो अफ्रीकी महाद्वीप यूरोपीय महाद्वीप से किस समुद्र द्वारा अलग किया गया है?
मेडागास्कर, हाँ एक पिक्चर भी थी मेडागास्कर, जल्दी बता सर, बैच लेना पूजा कुमारी बताते। चलिए answer to this question will be Mediterranean Sea. ठीक है, तब तक ये क्वेश्चन करो। प्रसिद्ध रूर क्षेत्र किस महाद्वीप में स्थित है? उत्तरी अमेरिका में, अफ्रीका में, ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में। ठीक है, रूर आपका जर्मनी में एक जगह है जो कि आपकी कोयले के लिए फेमस है, ठीक है, और अदर मिनरल्स के लिए। ऐसे ही भारत में छोटा नागपुर को इंडिया का रूर बोलते, ठीक है। तो रूर प्रसिद्ध किस महाद्वीप में स्थित है? रेड है, रेड नहीं है बेटा, यही तो गलतफहमी है, मेडिटेरेनियन सी। तो वेरी गुड, कहाँ है? यूरोप में। D will be the right answer. विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है? मोना लोआ, ओजोस देल सलादो, कोटोपैक्सी या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है बताओ? विश्व का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी कौन सा है? ठीक है, तो very good, answer to this question will be the highest volcano is the Ojos del Salado. B will be the right answer. Bharat का कौन सा राज्य सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक है? असम, बिहार, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। भारत का कौन सा राज्य सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक है?
गांजा बिहार। चलो answer to this question will be Madhya Pradesh. Sir कल ही पढ़ी थी, कौन सा था? रेड सी था, और अगर दिखा दिया कल ही पढ़ी थी तो गलत करवा दिया तो क्या दोगी? नेक्स्ट थिंग is, Bharat में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? वूलर झील, हुसैन सागर, रनगढ़ झील या फिर दल झील? आपने मेडिकल की स्टडी करी है तो हमें कोई खानी खांसी का देसी नुस्खा बता दीजिए। वाह, तुम्हें टीचर डॉक्टर क्यों लगता है पहले ये बताओ। बायो वाले डॉक्टर नहीं होते भाई। स्टिल मुलेठी लो, ठीक है, उसको पानी में गर्म करो, या फिर मुलेठी डायरेक्ट चूस लो, या फिर लौंग लो, लौंग को सेक लो, डाल के नीचे दबा लो, चूसते रहो। चलो तो answer to this question will be Wular झील कश्मीर की, A will be the right answer. Bharat का सबसे ऊंचा जल जलप्रपात कौन सा है? कुंचकी फॉल्स, ठीक है, बरेपानी फॉल्स, जोग फॉल्स या किनरेम फॉल्स। तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? रेड था। ये देख बेटा, ये रहा अफ्रीका, है ना। क्वेश्चन क्या था, दिखेगा नहीं, घर पे आराम से खोल के देख लेना। ये रहा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, ठीक है, ये है यूरोपियन यूनियन, ठीक है, ये है अफ्रीका, और अगर थोड़ी बहुत बुद्धि हो तो ये यूरोप है, और ये जो बीच में ये सागर पड़ रहा है इसे मेडिटेरेनियन सी बोलते हैं, लाल सागर नहीं बोलते। तो बुद्धि उतनी यूज करो जितनी है। लाल पड़ी थी मैं, कहां पड़ी थी लाल, ये देख ले, लाल जेरा लाल सागर कहाँ है, इस साइड है लाल सागर।
कल ही पड़ी थी लाल और आज मेरा क्वेश्चन हो गया लाल। चलो, तो answer to this question will be Kunchiki falls in Karnataka, ठीक है, is the highest waterfall in India. Sir question देखिए फिर से, अफ्रीका महाद्वीप को यूरोप से अलग करने वाला कौन सा सागर है? मेडिटेरेनियन सी, ठीक है, वही तुमको दिखाएँ। क्वेश्चन देखें, ये देख लो, ये अफ्रीका है, ये यूरोप है, Africa Europe, Europe Africa, Africa Europe, A F R I C A, Africa Europe, E U R O P E, Europe. इनके बीच में ये, ये जो दिख रहा है, ये लाल नीला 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 नीला, ये मेडिटेरेनियन सी है, इसको हम भूमध्य सागर बोलते हैं। ज्यादा दिक्कत हो अपने मोबाइल में खोल के देख लेना। चलो, ऑपरेशन फ्लड किसके, किससे संबंधित है? दूध से, ताजा पानी से, चावल से, उपरोक्त में से किसी से भी नहीं। तो ऑपरेशन फ्लड, ठीक है, उत्पाद किससे संबंधित है, जल्दी बताएँ। चलिए, तो answer to this question will be दूध will be the right answer. Next thing is, किस वर्ष भारत की राजधानी को कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित किया गया था? 1918 में, 1907 में, 1911 में, 1916 में। तो in which year was the capital of India shifted from the Calcutta to Delhi? तो कौन से सन में? वर्गीस कुरियन, हाँ जी वर्गीस कुरियन। पहले वाले बीपीएससी में आप जीके जीएस करा देते तो अच्छा होता। बेटा मैं ईवीएस पढ़ाता हूँ, जीके जीएस कैसे पढ़ा दूंगा?
नहीं बेटा, कुंचिकी फॉल सबसे ऊंचा है, उसके बाद नंबर दो पे जोग फॉल है, दोनों ही आपके कर्नाटक में। चलिए, तो कौन सी आपकी सन में अलग किया गया था? ठीक है, स्थानांतरित हुआ था, वेरी गुड, 1911 में। C will be the right answer. Bharat में किस राज्य का कुल वन क्षेत्र न्यूनतम है? Assam, Madhya Pradesh, Mizoram, Haryana. Which state has the minimum total forest area covered in India? Hidden बाबा वही तो बताया कि कुंचकी है, नंबर वन पे कुंचकी है ऊंचाई में, और दूसरे नंबर पे जोग फॉल आता है, दोनों ही कर्नाटका में स्थित है, और दोनों की हाइट भी लगभग ज्यादा नहीं है, मतलब थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है, इसलिए कई किताबें जोग फॉल लिख देती है, कईयों किताबें कुंचकी लिख देती है, ठीक है। बट अगर तुम गूगल करोगे दोनों की हाइट तो तुम्हें बहुत स्लाइट डिफरेंस देखने को मिलेगा। चलिए, तो answer to this question will be Haryana. Next thing is, ठीक है, कुंभ मेला किस शहर में नहीं लग सकता? वाराणसी, हरिद्वार, नासिक, उज्जैन। तो कुंभ मेला आपके पता है आपको चार जगह लगता है, ठीक है, प्रयाग, हरिद्वार, नासिक, उज्जैन। तो कहाँ नहीं लग सकता? वाराणसी में नहीं लग सकता। और आज की क्लास का आखिरी क्वेश्चन, भारत के किस शहर को भारत का मैनचेस्टर भी कहते हैं? Pune, Kolkata, Ahmedabad, Nagpur. Which city of India is also known as Manchester of India? Pune, Kolkata, Ahmedabad या नागपुर? तो किस शहर को भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो answer to this question will be C, Ahmedabad. चलो, तो ये दी आपकी आज की क्लास। दो जो पूछ रही थी कोर्स कैसे लूं, भैया अड्डा 24/7 पे जाएं, गूगल पे अड्डा 24/7 डाले, ठीक है, यहाँ पे ऑल कोर्सेज पे क्लिक करें, टीचिंग पे क्लिक करें, ठीक है। अगर आप शिक्षक भर्ती इलेवन ट्वेल्थ की कर रहे हैं तो इलेवन ट्वेल्थ, नाइन टेंथ की कर रहे हैं तो नाइन टेंथ, ठीक है, या फिर ठीक है शिक्षक भर्ती के अगर आप कोई सा भी खोलते हो इलेवन ट्वेल्थ वगैरह पे, तो ये जो महापैक है इस पे चल रहा है अभी फ्लैट ऑफर, ठीक है, डबल फ्लैट ऑफर और साथ में क्या चल रही है, डबल वैलिडिटी चल रही है, ठीक है। तो बाय नाउ पे जब आप क्लिक करेंगे, अभी आपको टू फोर डबल नाइन का मिल रहा है, ठीक है, बट जैसे ही आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे, कूपन कोड अप्लाई करेंगे किसी भी फैकल्टी का, जैसे कि मेरा कूपन कोड क्या है वाई सेवन नाइन फोर, अप्लाई करने के बाद आपको दो सौ रुपये की छूट मिलती है, ठीक है। आगे क्लिक करेंगे, अपना फ़ोन नंबर, ठीक है, ईमेल, फुल नाम डालेंगे, आगे करेंगे, ठीक है, बैंक का ऑप्शन, ठीक है, आ जाएगा, पे कर देंगे और आप बैच से जुड़ जाएंगे। कल से आपकी क्लासेस चालू है, ठीक है। तो मिलते हैं आपका। अच्छा हाँ, कल से सुन लीजिए, कल से मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, कल से टाइम टेबल और सुन लीजिए, ठीक है भाई। दस बजे मेरी एप्लीकेशन पे क्लास है, ठीक है, बीपीएससी वालों के साथ, जिसमें ईवीएस पढ़ेंगे। ग्यारह बजे वाईटी पे क्लास है, ठीक है, जिसमें ईवीएस पढ़ेंगे। ये एच टेट, एस टेट जो भी तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपी टेट, वो सब ले सकते हैं। बारह बजे, ठीक है, टीजीटी पीजीटी बायोलॉजी की क्लास है, जो कि आपका टीजीटी पीजीटी वाले चैनल पे चलेगी, ठीक है। फिर एक दो बजे मैं एप्लीकेशन पे हूँ। फिर आपकी चार बजे सी टेट की क्लास है और छः बजे आपकी साइंस की क्लास, मतलब बायोलॉजी की फिर से क्लास है टेट के लिए, चाहे बीपीएससी हो, चाहे टेट हो, एच टेट हो, यूपी टेट हो, ठीक है। तो ये कल से आपका शेड्यूल रहेगा। बीपीएससी की क्लास ऐप पे नहीं दिखती महापैक वाले को, तो वो वाला महापैक अलग था, ये वाला महापैक अलग है। कौन सा महापैक ली थी तुम? सी टेट का महापैक ली होगी, तो तुमको काय को बीपीएससी के दिखाएंगे। चलो तो मिलते हैं कल से। Till then have a nice day, bye bye, good day, take care, thank you.